हूं हमारे चैनल पर आप सब का स्वागत है आज हम कच्छे केले सैंबर्फी बनाएंगा आपको है能 लिक्तैस और थे चैनि लिए जीक आपार चोगा द्याचिको किन Timmy j chinus या तोड़ा जादा 1 कठोट धी लिए हैं और। दूद कम अलाई लिए अब हम चलते हैं केल्य का बरफी बनाने के लिए तो पहले केले को कुकर में नॉवाल लेंगे कुकर में इसको हम डाल देते हैं इसको धोलिये हैं अच्छे से फिर सुखाली है इसको अब हम इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और इसको वालने के लिए रख देते हैं केले को वालने के लिए रख दिये हैं अभी हम इसमें तीन सीटी आने तक इसको पका लेंगे तीन सी केले को निकाल लेंगे केले को निकाल लेंगे केले कि इतना अच्छा से पगगा है इसका फिलका निकाल लेंगे इसको इतना से इसका तिलका निकाल लेंगे इसका फिलका उसी तरह से निकाल लेते हैं दोनों केले का चिलका निकाल लिया है अब इसको पोग की सहाथा से इसको इस तरह से मैस कर लेंगे अच्छे से मैस करना है इसको गुठली नहीं रहना चलिए अब ही गरम में ही मैस करना है ठंडा होने के बाद पड़ा हो जाता है केला तो मैस नहीं होता है ड्ष्या है तो बत्हार सवे पुलका मैस करने जहीं कर दो तो तो बत्वश्वा एंडा सब्सक्राद़गेम ग्रौipedia कि देखिए इसको अच्छे से मैस कर लिए हैं इसमें बिल्कुल भी गाट नहीं रहना चाहिए अच्छे से मैस कर लिए है अब हम एक कडाही लिए हैं कडाही में घी दाल देंगे घी को गरम होने देंगे घी गरम हो गया है अब हम इसके लिए को इसमें डाल कर प्राइब करेंगे इसको प्राइब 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 करेंगे यह बिए का रहा जाए से देटेंगे यह बिए तक अंच मिनटे तक स्लो प्लिम पर इसी तरह प्राइब करेंगे झाल झाल प्राय करते हैं पांच मिनट हो गया है अब हम इसमें बूप का मलाई डाल देंगे इसमें इसमें बूप का मलाई डाल देंगे और इसमें इसमें अब हम इसमें नावियों का बूपरी डाल देंगे रिक पटोरी और इसको भी टर लेंगे इसमें फ्लेम को स्लोक और मीडियम ही रखेंगे इसमें अभी हम इसमें चीनी भी डाल देंगे, अधा का टोरी चीनी है, इसको भी प्राय कर लेंगे, अच्छे से, चीनी पिढ़ जाएगा इसमें, अभी हम इसमें थोड़ा इलाइची कॉडर डाल तेंगे, आप चाहें को इसमें कलर भी ढाल सकते हैं, इलाइची को भी अच्छे से, मिक्स कर लेते हैं, अब हम इसको एक प्लेट में भी बनाने के लिए, अब हम एक प्लेट लिये हैं, इसमें थोड़ा सा घी लगा देंगे, और इसको हम इस प्लेट में निकालने हैं, अब हम इसमें में काम काती हैं, तरदी है अब इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं फिर इसका बर्फी काट लेंगे रखे वर 5 मिनिट हो गया है और यह ठंडा हो गया है अब हम इसका बर्फी काट लेते हैं आप इसको किसी भी सेभ में बना सकते हैं देखिए हमारा बर्फी बनकर तैयार हो गया है यह केले का बर्फी बहुत टेश्टी लगता है बहुत यूनीक रेस्पी है यह अच्छे केले का बर्फी अगर हमारा रैश्पी अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीजा किजिए और जे कीजिये यह देखें बरना है और बहुत ही फर चीश्टी रखता है अंदर से बहुत ही अच्छा बनता है यह खाने मेंग भी बहुत ही लगतां है केले का पर्खी आप ही बनाए और हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर इस रेस्पी को एक बर बना लिए तो बार बार बनाएंगे यह बहुत ही अच्छा रेस्पी है